महारास्टर के मुख्य मंत्री उदव ठाकरे के सरकारी बंगला वर्षा की दिवार पर अपशब्द लिखने का मामला सामने आया है हाल ही में इस्तिफे के बाद देविंदर फण्वीज ने इस सरकारी आवास को खाली किया था दरसल PWD को जब उन्होंने बंगला सोपा तब उसमें एक कमरे की दिवार पर अपशब्द लिखे हुए थे माना जा रहा है कि CM उदव ठाकरे के लिए इन अपशब्दों का परियोग किया गया था सुत्रों के नुसार जिस कमरे में CM उदव ठाकरे के लिए अब शब्दों का इस्तिमाल किया गया है वो कमरा देविंदर फण्वीज की बेटी द्वारा उपयोग में लाया जा रहा था बंगले के एक कमरे की दिवार पर लिखा था इस यूटी शब्द का CM उदव ठाकरे से जोड़ कर देखा जा रहा है यह मामला सामने आने के बाद देविंदर फण्वीज परिवार पर सवाल उठा रही है बता दे कि मुखे मंत्री उदव ठाकरे अभी यहाँ शिफ्ट नहीं हुए है फिर आल पीड़े विभाग दवारा नए मुखे मंत्री के लिए वर्शा बंगले की मरमत का काम कराया जा रहा है मारास्ट में सत्ता हाथ से जाने के बाद अमरिता फण्वीज ट्यूटर पर शिवसेना पर कई बार कर ताक्ष कर चुकी है पूर्व मुखे मंत्री देवेंदिर फण्वीज की पतनी और पेशे से बैंकर अमरिता फण्वीज शोसल मीडिया पर लगातार अपना गुसा निकालती आई है ऐसे में समझा जा रहा है कि वर्शा बंगले की दिवार पर भी शायद उनके इस गुसे की भेट चड़ गई है और फानिस बंक्वेट हो जोती गादन वोल्ड-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightening, a perfect venue for wedding, launching and parties, Raj Gharana and Jyoti Garden by JBD Banquets Enterprise